स्टोरी बताऊंगा, I'm sure कि हम सभी standard लोगों के life में, means कि जो चीज कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, जहाँ पर time लेके जाएगा, वहाँ चले जाएंगे, समय पर जो चीज मिल जाएगी, वो हासल कर लेंगे, नहीं, अगर ये स्टोरी अगर आप सुन लेंगे, समझ लेंगे, तो ह आपको यकीन हो जाएगा, कि हाँ या, जो लेवल में जा रहा हूँ, वो बहुत चोटा है, मुझे बहुत कुछ बड़ा करना है, तो स्टोरी कुछ हैसी है, कि एक बार एक आदमी, जंगल में कहीं खो जाता है, उसके बास, खाने पीने का जो भी सामान था, वो बहुत जल् तो जरूर होगा, और उसे पानी मिल ही जाएगा, तभी उसे दूर एक जोपड़ी दिखती है, वो अपनी आखों पे यकीन नहीं कर पाता, क्योंकि पहले भी वैसे ब्रह्म में आ चुका था, पर बिचारे के पास इसके यकीन करने के अलावा, और कोई चारा था भी तो नह आखिर ये उसकी आखरी उमीद चो थी, और वो अपनी बचे-खुची तागत से जोपड़ी की तरफ चल पड़ा, जैसे जैसे वो करीब पहुंचता, उसकी उमीद बढ़ती ही जाती, और इस बार भागे बे उसके साथ था, सच मुच में जोपड़ी वहाँ पे थी, पर य एक हैंड पंप लगा था, वो वेक्ती एक नई उरजा से भर गया, पानी की एक एक बूंद के लिए तरस्ता वह तेजी से हैंड पंप को चलाने लग गया, लेकिंग हैंड पंप तो कबका क्सूख चुका था, वो वेक्ती निरास हो गया, उसे लगा कि अब उसे मरने से आगस दिखी, उस पर लिखा था, इस पानी का प्रियोग हैंड पंप चलाने के लिए करो, और वापिस बोतल भर कर रखना ना भूलना, ये एक अजीब सी स्थिती थी उस वेक्ती के लिए, उस वेक्ती को समझी नहीं आ रहा था, कि वो पानी पिये या उसे हैंड पंप में डाल कर चालू करें, उसके मन में तमाम सवाल उठ रहे थे, अगर पानी डालने पर भी पंप नहीं चला, तो क्या होगा, अगर यहां लिखी बात जूट होगी, तो फिर क्या होगा, और क्या पता, जमीन के नीचे पानी सूख सा गया हो, लेकिन लास्ट में एक बात उसने फिर कही, कि लेकिन क्या पता, पंप चल ही पड़े, और क्या पता, यह लिखी बात सच हो, वह सोच नहीं पा रहा था कि वो करे क्या, फिर कुछ सोचने के बाद उसने बोतल खोली, और कापते हाथों से पानी पंप में डालने लगा, पानी डाल कर उसने भगवान को प्रात और उसे छट पे बांद दिया, जब वो ऐसा कर रहा था, तभी उसे अपने सामने एक और सीसी की बोतल देखी, खोला तो उसमें पैंसिल और एक नक्षा बढ़ा हुआ था, जिसमें उस जंगल से निकलने का रास्ता था, उस वेक्ती ने रास्ता याद कर लिया, और नक्से फिर भी नहीं लिया, वो चाता तो वो नक्से लेकी जा सकता था, इसके बाद उसने अपनी बोतल में, जो पहले से ही उसके पास थी, पानी भर कर वहां से जाने लगा, कुछ आगे बढ़ा, उसने एक बार फिर पीछे मुड कर देखा, फिर कुछ सोच कर वापिस उस जोप पानी से हैंड़ पाम को चलाए, उसके बाद उसके मन में 8-10 सवाल आए, यह राइट है कि हमारे लाइफ में भी, अगर आप बहुत से लोग को देखते होंगे अंबानी या ऐसे सकस्वल लोग, तो आपको लगता होगा हाँ यार, यह लोग कर सकते हैं, हम नहीं, वैसे ही ऐसे जंगल में बहुत से लोग आते थे, जो साइद यह सोचते होंगे कि अरे यार, यह पाम्प चलेगा या नहीं, चल यह पानी में पी लेता हूँ, यही सोच के उस वेक्ती ने वहाँ पे लिखा कि मेरा यकीन कीजिए, इस हैंड़ पाम्प से पानी निकलता है, सच में यह लाइन हमें सिखाती हैं कि बुरी से बुरी स्थिती में भी अपनी उमीद मत छोड़ी हैं